बॉक। आप सभी को गुड मॉलिंग। सुबा के बचगी है साधे दस। और सबसे पहले आप सभी को शीरी गुरु नंग देवजी के बध कर आप सभी को लाग-लाग बध आइए हो। आप सभी को क्या बूलती है है उसको यार शुबकाम नाए कल गुरु ननक देव जी का गुरु पूरब है और कल पुन्या भी है ठीक है तो इसी के कारण मैं आज करतारपूर जा रहा हूँ शिरी गुरु कंकसर साहब गुरुदवारे में माथा टेकने के लिए और आपको वहां का इतिहास बताने के लिए ठीक है जी वहां पर मैंने सुना के मेला भी लगए हुआ है आपको वह भी दिखाऊंगा ठीक है चलिए सबसे पहले करतारपूर पहुँचकर गुरुदवारे के बाहर जाकर आपसे मिलता हूँ तो है लोग आप सबी को गुड मॉर्निंग सश्रीयकाल हाइ है लो असलामालेकूम छोटों को हलो और बड़ों को पेलिवेन दोस्तों अभी मैं आया हूँ करतारपूर करतारपूर शहर में टीक है जी जहाँ पे एक गुड़वा सहब है गुड़वा शृरी कंगसर सहब या पंजमी और शेमी पास्चाहीजी का गुर्दवर है ठीकर जी मैं एक बार आपको बाहर से दिखा देता हूँ कि बाहर से गुर्दवरा कैसा दिखता है और फ़िर आपको इस क्याइटी हास आपको अंदर के दर्शन स्ड्रोवर के दर्शन और सभी दर्शन करवाऊंगा, ठीक है जी, यह बाहर से देख लिजी एक बार, उपर साफ साफ लिखा हुआ है दोस्तों, गुर्दवारा कंसल साहब, पाशाही पंजमी या ते शेमी, पंजाबी में लिखा हुआ है, ठीक है जी, यह उत मैं, गुर्दवारा के दर्शन करवा इसको हम बोल जेते हैं लो थै कि हिंदी में इसको क्या बोलते हैं यह नहीं मिरको पता यार कवा बोलते हैं मिल्टा से की करी कि tähän यहां पर बबाजी को निशान सहाब दो लगे हुँए उपर सक कि यह एंट्री का रास्ता है दोस्तों जहां से एंट्री होगी बाबाजी के मार्किट बहुत बड़ी सजी है पाइपल आजेते की है कादा मेला लगा दा बार कल पुन्या हुआ घुरपुर हुआ ओदे करके है तीज़े जी तो भाइयो कल पुन्या भी है और कल शरी गुरु नानक देव जी का बड़ दे है तो इसी के कारण आज मेला लगा हुआ है बाहर जो शोप सोगरा लगी हुए है बहुत सारी मेला बहुत बड़ा लगता है कुरु नानक देव जी के बड़े वाले दिन सिर्व यही नहीं इंडिया के इंडिया में जितने भी गुर्दवारे हैं या पूरे वोल्ड में सबी गृदवारों में कल बाबाजी का बड़े मना आ जाएगा बहुत धूम दाम से की गए जो संगत है वो सुर्दवारे वो सारे के सारे गृदवारे में पहुँचते है बाबाजी के अगर माथा टेकने के लिए बाबा जी क्या कि माता टेक कर अपनी परेशानिया दुख तकलीफस जो भी हbildung है वो बाबा जी को बताते हैं उनसे मुराद मांगते हैं यह विष्भ मांगते है कि बाबा जी हमारी यह विष्भूरी कर दीजिए हम यह करेंगे वह करेंगे चीका जी तो चलिके अभी शूठ तो तो चुछ रोटवारी के अंदर चलते हैं कि अपने शूल कि यहां फेरिकंप system घ करें बना होगे खुदसेवा करने हैं यहां अब बाबा जी बेचे यहां पर वेऊने यहां पर जोरों सेवा करते हैं ह यह चलते हैं उठिंदर अि क्यां जार जी ने आगे बोला कि सबसे कहले न आप परमेशन लीजिये तो अभी मैं परमेशन लेक्ट क्या हूँ अंकल जी से तो अंकल जी ने परमेशन दे दिये मेरे को बोला है कि अराम से अभी जी बनाइए इतिहास के बारे में अगर आपको कुछ पूछना हो तो पूछ सकते ह ने मेरे से तो बहुत उनका अच्छा नेचर था यार बहुत ही पूलैटली बात की उन्होंने मेरे से की गई चलिए अभी हाथ दोते हैं हाथ दोकर फिर चलते हैं गुरदवरा साथ जी के अंदर सबसे पहले ना मैं आपको इतिहास के बारे में बदा देता हूं यार और इ देख बारे हैं या पंजाबी में लिखा हूँ हुआ है इतिहासिक गुरदवरा श्री कंगसर साही पादशाही पंजवी या शेमी या पंजाबी में हैं दोस्तों अगर आपको इसकी फोटो भी खीच नहीं है खुद पढ़ सकते हैं और इंग्लिश में भी लिखा हुआ है हिस्ट्री गुरदवरा श्री कंगसर साहीब चीक है जी आप इसकी फोटो की सकते हैं पढ़ सकते हैं तो भाई यो अभी अभी ना मैंने इतिहासिक बारे में सारा पढ़ा है आपको मोटी मोटी बाते मैं बता देता हूँ जैजो गुरदवरा श्री गुरु अर्जन देव जी जैनि की बंजिवी पादशाही जी और श्री गुरु हर गुबिन साहब जी जैनि की शेवी पादशाही ने उन्होंने 1665 इस वी में इस गुरदवरे का ठापन किया था और लोगों को इस इलाके में पानी की बहुत कमी महसूस होती थी तो उन्होंने यहाँ पर खुब लगवाया जिस खूमे की श्री गंगा माता जी का सीधा पानी भी आता है तो यहां पर अबाबाजी ने बोला था कि जो भी रोगी मांसिक रोगी हो जा श्री रिक रोगी हो वो यहां पर आकर नहाएगा इसके सारे रोग दूर हो जाएंगे और तब इस गुरुद्वारे का नाम भी श्री डंकसर खाही पढ़ गया थी का जी चलिए अभी हाद दोते हैं हाद दोकर चलते हैं श्री गुरुद्वारा साब जी के अंदर घजिए यह यह पाए पैर दोने के लिए आपको पता ही होगा हर गुर दोबरे में मिलता है यहां पर संकत अपने पैर बगर्द होती है गापıs कि ये जैन निशान साहिप सब से पहरे निशान साहप कर टेकल के माफ़ा पर कीर्मा भी कर लेंगे क्योंकि पर कर्मा करनी बहुत श्रा की अनिवारी हो जाती है दोस्तों इस चीज का इति हास मेरे आपको नहीं पता है बस आपको पता दिया मैंने दूसरे निशान साब जी के भी माथा टेकेंगे दूसरे बाबाजी जो जो सब्सक्राइबर या कोई भी यह मेरा ब्लोग देख रहा है मैं बस दूसरे रदास करेंगे बाबाजी के आगे कि आप सबी की मनो कामना आसे मुरादे पूरी हो आपकी हरेक विश्पूरी हो ठीक है जी चलिए चलते हैं गुर्द्वराजी के अंदर बस यह बाबाजी के पर दूबरा अब बाबाजी के बाबाजी के बाबाजी बहुती खूपसूरत बना हुआ है आप देख पा रहे हैं पर शक्त भी अब बाज़ यहां पर जोट भी जलती है शहीदों के नाम पर जोट बाबाजी ने भी पंस के लिए शहीदियां दीने यह उनकी जो जलती है अखंड जो जलती है यह कभी भी छंडी नहीं होती मेंचे ही जलती रहती है जब से यह गुर्द्वरा बना आए तब से इस जहां पर जोट जलती आ रही है आप सबी ने आप सबी ने देख़ए होगा कि मैं वहां से अंटर हुआ था और्याइद में जाएंप यह अब सबीने देख़ ही होगा कि मैं वहाँ से एंटर हुआ था और यहां से एइडिट है यानिकी बाहर आने का रास्ता जब आप इस रास्ते से बाहर आ जाते हैं तो यह सामने ही स्रोवर है बहुत ही खूप्सरो श्रोवर है और इस स्रोवर की भी यह मान्यता है जो कोई यहां कोई भी रोग है जहां कोई दुखतक्लीफ है मांसिफ रोगी हो जहां शरीरिक रोगी हो उसके सारे दुखतक्लीफ दुख दर्द दूर हो जाते हैं इस रोवर में मचलिया भी है आप देख पार होंगे घरी बहुत सारी मचलिया हैं इसमें इनको दाना वगरा डालना सकत मनाएं सिर्फ कुर्दवरा की जो कमेटी ये परबंदक है वही इनको खाना वगरा दे सकते हैं बाहर का कोई दूसरा नहीं दे सकता क्योंकि लोग आकर अक्सर देखा जाता है कि तलाबों को या स्रोबरों को मेला गंदा कर देती हैं इसी के कारण और यह गर्दवरे का पिछला हिस्था आपको दिखा देता हूं बहुती खूबसूरत बना हुआ गर्दवरा बाबाजी का कल शरीकुरू नानकदेग जी का भाईयो बहुत ज़्यादा रश होगा लोग दूर दूर से यहां पर माथा टेकने के लिए आते हैं और साथ ही कल पुनिया भी है मैं आपको बाबाजी का जो खूब है वो दिखा देता हूं कल सभी के सभी लोग पुनिया पर आकर ना हाएंगे यहां पर श्री चलते हैं खूब के पास आपको खूब के दर्शन दिकरवा देता हूं उस खूब में श्री गंगा जी का जलाता है और बाबाजी का वर्दान दिया इस खूब को कि जो कोई भी नहाएगा उसके दुख दर्द दूर हो जाएंगे आईए दिखाता हूं आपको यह है कोवा खूब के मेरे को हिंजी में बोलना नहीं आता माव करना के लिए पंजाबी में खूई बोलते हैं कूवा हां कूवा बोलते हैं इसको कूवा जो कूवे का जला है मैं आपको दिखाता हूं कि वो कहां से बाहर आता है देख मेरो कियेगा जो कूवे का जला है वो यह ट बाहर आता है आप देख पारे हैं फूदा पुवित्र जल इसे छको यानि की कुवे का जो पुवित्र जल है आप यहां से आकर पी सकते हैं तो यह थे गुर्द्वरा श्रीकमसर साहब जी के दर्शन एक पर आपको बाहर से भी दिखा दोता हूं उच्छे से बाहर से भी शर्दालू हैं आप देख पारे हैं यहां पर कई शोप्स हैं और बाहर दूसरी और तो मिला लगा हुआ है ठीक है अभी शाम को कल तक बहुत ज़्याद रश हो जाएगा यहां पर पैर रखने की भी जगा नहीं होगी बहुत दूर दूर से शर्दालू आते हैं पर हजारों की जिंती में कल आकर शामिल होंगे यहां पर बाबाजी का बड़े मनाने के लिए हर कोई जो लंगर की विवस्ता है मैं वह भी अब को दिखा देता हूं कि वह कहां पर है जो लंगर की विवस्ता है वो सामने है आप देख पा रहे हैं सामने होल बना हुआ बड़ा सा वहां पर लोग लंगर शकते हैं यहां कर बाबाजी का लंगर 24 गंटे चाहिता है यहां पर यादी प्रियों से खुटवरा का दर्शन आप सभी घर बेटे ही बाबाजी का दर्श स्क्राइब कीजिए लाइब कीजिए शेर कीजिए जितना हो सके और मिज़े स्पोर्ट करना मैं ऐसे ही आप लोगों के लिए बैतरीन और रोमांचिक जगाएं लेकर आसकूं योट्यूप पर आप सभी तो दिखाने के लिए प्लीज जितना हो सके वीडियो को शेर जोटे वगरह रखते हैं यहाँ पर हम जूते वगरह रखते हैं यह रखे से मैंने अफने शूस चड़ी बाहर चल कर पहनते हैं तो यहार तर चिन मैं ने आपको बाबाजी के गुर्दुवारे के आप साभी में कर दिए होंगे अच्छे से अंडियूग है और अभी मैं आ को दखने के लिए एंकर टी लुगरा मिल जाते हैं बैक मिलते हैं आ !! सिन नो कैंडल लाकर जलाएंगे अभाप ले कि चलाएंगे बाबाय जी उल भटे पर दे के रोच कि यहाँ पर परताद मिलेगा बाबाजी का सबस्का देक आपको यहाँ भर ओ किय我也 सब यही चीज, यही सब चीज़ी है, मैं बोर दिखा ह sau, यहाँ पर दिख्रिटि लोन मिलेंगे आपका बच्चों के लिए, बीगरी वहां पर बड़ताना है, यहाँ पर प्रेख्ज लोन नार, बाबा जीका रुमाला साथ मिलेंगा यहाँ पर आपको देख़ता है हैager ऐसे हाने पीने की शॉपस भी लगी हुई है आगे तक, लोगों की भी खमाही हो जाती है और जो लोग भाबाजी के दरबार पर मातप़ टेगने के लिए आते हैं, उन लोगों की खरीदारी शॉपिंग गगेरा हो जाती है, आपको पता है जब बच्चे ममा पपा के सा जाते हैं तो के लिए हमेशा ही जित जित करते हैं और तें बरतन करिए और अगर समय या सब समान हो गळा spraying है और ख़ाना खाने पीने की भी बहुत सारी विबस्ता ही पड़िया बहुति तो लंगर की विबस्ता है यह है और बाहर भी खाने पीनेगा बहुत सरा समा लगा जैसे कि बर्गर टिक्कियां बगएरा नूडल्स जॉमिन कोल ट्रिंग्स बगएरा तो यह था मेरा आज का व्लोग दोस्तों उम्मिद करता हूं कि आप सभी को अच्छा लगा होगा ठीगा जी बाबाजी के गुर्दवारे पर आकरियर बहुत अच्छा लगा मुझे भी मेरा भी दिल दिमाग बहुत ज़्यादा हलका हो गया है ऐसा मिल्गा की जैसे ना मन का क्या वहुता हैं बाज वॉल्ग होगा हो चलिए आक्ली बाबाजी की दर्षन चिए गर को आप सभी भी दर्ष allergic कर लीकिया बाबाजी के व्यावाजी आप सभी की आस्यम मुराथingers जो भी अपकी विश्य chilly जो भी का फ़ास डूर करें आपकी वैस स्कूरी करें मैं यहीं उमीद करता हूँ ठीकरी सच के अकाल आप सभी को मेरे भाईयों मेरे बहनें को ठीकरी बड़ों को पैरिकोना और छोटों को हाई हेलो प्लीस चैनल को सब्सक्राइब लाइक और शेर कर दीजिएगा जितना हो सके मिलते हैं नेक्स ब्लोग में तब तक के लिए बाई बाई